प्रियंका चोपड़ा को हम एक फॉर्मर मिस वर्ल्ड, दे नैशनल अवर्ड विनर, आक्टर, सिंगर और इंटरनेशनल स्टार के रूप में जानते हैं प्रियंका के फादर इंडियन आर्मी में सर्जन थे और उनकी मदर गाइनोकॉलिजिस्ट और एंटी स्पेशलिस्ट हैं प्रियंका की family शुरू से academically बहुत inclined रही है तो उन्होंने ये कभी सपने में भी नी सोच रखा था कि उनकी family में से कभी कोई actor भी बन सकता है प्रियंका छुटियों में अपनी mom और भाई के साथ अमेरिका गई थी अपनी aunt को visit करने और वहाँ वो अपनी cousin के school चली गई ये देखने के लिए कि आखिर वहाँ का school system होता कैसा है school दिखाते समय वहाँ पे जरा IQ टेस्ट चल रहा था सभी बच्चों का तो वहाँ की counselor उन्हें बोलती कि तुम बैट जाओ वहाँ बैट के बोर होने से अच्छा प्रियंका ने वो test attempt कर लिया और बाकी सभी बच्चों के comparison में उनका score सबसे high था ये देखके school वालों ने उनसे कहा कि आप हमारे याँ study करो हम आपको visa वगारा सब करवा देंगे प्रियंका की parents को उसकी study से कोई problem नी थी तो वो मान गए वहाँ रहने के दौरान एक दिन प्रियंका के साथ कुछ African American लड़किया भिड़ गई और उनके skin tone को देखके उन्हें brownie बुलाना शुरू कर दिया उनके locker पे अनाप्शनाब लिखना शुरू कर दिया और day by day चीजे बस और बिगड़ी रही थी तो एक break लेने के लिए वो इंडिया में अपने घर बरेली में वापस आ गई बाद में जब Australia में scholarship लेने के लिए प्रियंका अपनी formal pictures खिचवाने गई तो photographer ने बोला कि मैम आप बड़े सुन्दर हो formal photos के साथ क्या मैं आपकी different poses में photos ले सकता हूँ और फिर बाद में प्रियंका की mom ने उसे बिना बताए उसकी वो photos Femina Miss India में भेज दी फिर surprisingly एक दिन प्रियंका के पास Femina वालों का phone आता है saying कि you have to come to Delhi आपका interview है past दिन में and you may get shortlisted and then प्रियंका अपनी mom के साथ Femina के लिए चली गई प्रियंका सोचके तो गई थी कि चलो अच्छा है मेरे pre-board skip हो जाएंगे so I'll go for a month and then come back to give my boards and go to Australia but then surprisingly सब कुछ वहाँ अच्छा होता चला गया and she became Miss World उसके बाद उन्हें कुछ movies में काम करने को मिल गया और कुछ movies में से उन्हें निकाल भी दिया गया क्योंकि शुरू में hero कभी कबार जान पहचान की actress recommend कर देता था बट जो प्रियंका का learning attitude था वो उसे उसके profession में आगे लेके आया और इसका जीता जाकता proof है उनकी super hit films like Atras, Dawn, Fashion, Burfi, Maricom, Bajirao Mastani, American TV Series Quantico and etc etc .